अब इसमें बाकी सारे जो क्वेश्चंस थे ना, इसे हम चेक करें तो ये भी प्रॉपर Fraction थी, यानी डिनोमिनेटर में क्या था, एक्स स्क्वायर था और न्यूमरेटर में पावर क्या थी, वन, यानी पावर वन थी, तो ये क्या है, लेस थी पावर, तो ये प्रॉपर थी। इसमें भी ये प्रॉपर Fraction है, इस केस में भी ये प्रॉपर Fraction है, ऊपर पावर वन है, डिग्री ऑफ पोलिनोमियल वन है, नीचे स्क्वायर है, टू है। इस केस में भी ये प्रॉपर Fraction है, इस केस में भी ये प्रॉपर Fraction है, नेक्स्ट में भी एक्स की पावर वन नीचे स्क्वायर यानी प्रॉपर Fraction, इस केस में भी नीचे, इस केस में अब क्या है, ऊपर हाईएस्ट पावर क्या है यानी डिग्री ऑफ पोलिनोमियल क्या है टू, और नीचे अगर हम देखें नीचे पावर ये नहीं देखनी कि एक फैक्टर की क्या है, ओवरऑल चेक करनी है, या एक्स इंटू एक्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर यानी पोलिनोमियल की पावर चेक करनी है, पोलिनोमियल की फैक्टर की चेक नहीं करनी। पोलिनोमियल की पावर क्या है, ये एक्स स्क्वायर है, तो इसमें देखो पावर क्या हो गई है equal, numerator and the degree of polynomial is equal to degree of denominator, तो it's mean it's a improper fraction. तो इसके लिए एक एडिशनल पहले इसे स्टेप करना पड़ेगा, यानी इसे प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, इसमें डिग्री ऑफ पोलिनोमियल न्यूमरेटर की क्या है, क्यूब है यानी थ्री है, और डिनोमिनेटर की क्या है, डिग्री स्क्वायर है, तो it's a proper fraction, it's also an improper fraction, यानी न्यूमरेटर की डिग्री क्या होगी, ग्रेटर होगी डिनोमिनेटर की। तो ये दोनों जो एग्जाम्पल क्वेश्चंस हैं ये दोनों के हैं Improper Fraction के हैं, तो इसमें एक एडिशनल स्टेप करना पड़ेगा। तो इसमें से एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, then exercise complete हो जाएगी। I am going to discuss question number eight as it is somehow difficult as compare to question seven. The question is six x cube plus five x square minus seven, ये न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर क्या है three x square, three x square minus two x, two x minus one. Okay, तो अब सबसे पहला स्टेप हमने क्या करना होता है, देखना होता है कि whether the fraction is proper fraction और Improper Fraction. प्रॉपर Fraction है तो then we have to go ahead, और अगर वो Improper Fraction है तो firstly we have to convert it into proper fraction. अब Improper Fraction को प्रॉपर Fraction में कन्वर्ट कैसे करते हैं? बेसिकली it's a division, यानी ये क्वेश्चन की फॉर्म में है ना, यानी it's the dividend, इससे डिवाइड करना होता है यानी, और it's the divisor यानी इस पे डिवाइड करना होता है। तो ये विद इन the division sign जाएगा, यानी न्यूमरेटर के x square x six x cube plus five x square minus seven, dividend है ये, और डिवाइज़र क्या है, किस पे डिवाइड करना है, three x square minus two x minus one. अब इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ये जो कांस्टेंट लगा हुआ है यानी जो नंबर है with in with the x cube उसे कैसे बैलेंस कर सकते हैं। तो थ्री को हम यहाँ सिक्स है तो थ्री को किससे मल्टीप्लाई करें, टू से, तो ये सिक्स बन जाएगा। यानी हमने क्या करना होता है, फर्स्ट टर्म को इसे ऐसी रकम से मल्टीप्लाई करना है कि फर्स्ट टर्म कैंसिल हो जाए। तो इस केस में थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आ गया। अब एक्स स्क्वायर है, यहाँ तो एक्स क्यूब है, कैंसिल करने के लिए एक्स स्क्वायर चाहिए, तो एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करें, एक्स से। यानी इस पूरे को हम क्या कर रहे हैं, टू एक्स से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। टू एक्स से जब थ्री एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या बन गया, six x cube plus minus minus two two से मल्टीप्लाई हुआ फोर एक्स एक्स से मल्टीप्लाई हुआ x square plus minus minus two x one से मल्टीप्लाई हुआ तो माइनस टू एक्स। इसमें मैंने क्या किया, एक्स क्यूब वाली जो टर्म आई उसे क्यूब वाले के नीचे रखा, स्क्वायर वाले को स्क्वायर वाले के, और एक्स वाली कोई टर्म नहीं थी तो मैंने उससे जो कांस्टेंट था उससे नेक्स्ट वाले पे रख लिया। अब हम क्या करते हैं डिवीजन में, फर्स्ट स्टेप ये होता है कि हम मल्टीप्लाई करवाते हैं किसी नंबर से, और सेकंड स्टेप क्या होता है, हम इसे सब्ट्रैक्ट करते हैं। सब्ट्रैक्ट करने का क्या मतलब होता है, सब जो डिनोम ये जो सेकंड वाली वैल्यूज़ आई हैं इनके साइन चेंज होंगे। सिक्स के साथ कोई साइन नहीं था, कोई साइन ना होने का मतलब होता है प्लस के साइन को हम ना भी लिखें तो वो प्लस का साइन होता है। अब हमने सबके साइन चेंज करने, प्लस सिक्स था इसका माइनस कर दिया, माइनस फोर था इसका प्लस कर दिया, और माइनस था इसे भी प्लस कर दिया। अब हम इसे सॉल्व करेंगे, ये कैंसिल हो गया, plus six minus plus six x cube minus six x cube ये कैंसिल हो गया यानी ज़ीरो। अब ये क्या है, plus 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 four plus five plus four nine x square, फिर आ जाता है प्लस, अब नए वाले साइन को कंसीडर करना है क्योंकि हम सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, plus two x minus seven, ये हमारे पास अब बच गया। अब हम अगर चेक करें तो अभी भी न्यूमरेटर की डिग्री क्या है, it's the denominator, denominator की डिग्री स्क्वायर है और यहाँ अभी भी स्क्वायर है, तो इसका मतलब है हमने अभी इसे फर्दर प्रोसीड करना है। तो अब हम इसे क्या कर सकते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर है और नाइन, थ्री और नाइन, नाइन कैसे आएगा, थ्री को हम क्या करें, थ्री से मल्टीप्लाई करवाएं, और एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर है, it's mean खाली हमने थ्री से मल्टीप्लाई करना है। थ्री थ्री से multiply, three three x square से मल्टीप्लाई हुआ तो क्या बन गया, nine x square plus minus minus three two times six x plus minus minus six x plus minus minus three one time three. अब फिर जब भी हम इसे सॉल्व करते हैं यानी सब्ट्रैक्ट करते हैं, साइन चेंज हो गया, प्लस वाला माइनस में चला गया, माइनस वाला प्लस में, माइनस वाला प्लस में, ये कैंसिल हो गया, plus nine x square minus nine x square plus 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 two plus six eight x और minus seven plus three, plus minus minus और साइन बड़ी रकम वाला करेंगे, इसे माइनस सेवन में से थ्री गए फोर और साइन हमेशा एक लार्ज वैल्यू का आता है तो यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस सिक्स माइनस फोर। तो अब ये क्या हो गया, अब ये देखें ये क्या हो गई, ये डिग्री लेस आ गई है डिग्री ऑफ the denominator. तो अब इसे लिखते कैसे? इसे लिखने का एक शॉर्ट फार्मूला या, याद रखने के लिए क्यू आर ओवर डी ऐसे इसे लिखते हैं। क्यू आर ओवर डी क्या होता है? This is the quotient, this is the remainder, R से रिमाइंडर, और दिस इज द डिवाइजर। यानी कि क्वोशेंट अब कौन से, दिस इज क्वोशेंट, ये जो वैल्यू आई है ना ऊपर, इसे कहते हैं क्वोशेंट। तो इसे लिख लेंगे two x plus three Q plus R over three, ऐसे लिखते हैं, यानी फ्रैक्शन में लिखते हैं। अब यहाँ आ गया होल, यानी इट्स आ होल वैल्यू। अब इसके बाद हमने क्या लिखना है, रिमाइंडर। रिमाइंडर क्या होता है, जो बचता है ये रिमाइंडर है। रिमाइंडर क्या आ गया, eight x minus four. Quotient जो यहाँ ऊपर वाली वैल्यू आई वो लिखा, फिर रिमाइंडर जो है वो लिखा। अब नीचे क्या लिखना है, जो यानी डिवाइज़र था वो नीचे ही रहता है। डिवाइज़र क्या आ गया, three x square minus two x minus one, यहाँ प्लस ये हमारे पास क्या आ गई, इसे अब ये क्या हो गई, ये Improper Fraction प्रॉपर में कन्वर्ट हो गई है। इसे हम खाली ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर यहाँ हम प्लस का साइन, बात वही है। ओके, अब यानी ये हमारे पास, अब इसे हम क्या लिखेंगे, अब हमारी नई फ्रैक्शन क्या बन गई है, two x plus three plus x eight x minus four over three x square minus two x minus one. अब हमने इससे कंसीडर करना है, ये एंड पे ऐड कर लेंगे, ठीक है। ये किसके इक्वल है, अब ये प्रॉपर फ्रैक्शन बन गई है ना, ऊपर वाले न्यूमरेटर में क्या वैल्यू है, एक्स यानी डिग्री के है वन और नीचे के है टू है, तो it's a proper fraction, numerator की डिग्री लेस है डिनोमिनेटर की। तो इससे अब हमने पहला स्टेप क्या किया, इम्प्रॉपर को प्रॉपर में कन्वर्ट कर दिया। अब सेकंड स्टेप क्या होते हैं, अगर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन यानी हमने अगर ये सिंप्लीफाई हो सकती है तो हमने सिंप्लीफाई करना है, ये सिंप्लीफाई हो सकती है तो एट एक्स माइनस फोर तो ऐसे ही रहेगा। डिनोमिनेटर हमने देखा, प्रोडक्ट क्या आना चाहिए थ्री, और प्लस या माइनस करके आंसर सम या डिफरेंस क्या आना चाहिए टू, तो इसके फैक्टर इजीली बन जाएंगे, क्या बन रहा है थ्री और वन। तो थ्री एक्स स्क्वायर ऐसे लिखा। अब हमने देखा एक, एक फैक्टर क्या था थ्री और दूसरा वन, तो हमने कहा जो बड़ी रकम का साइन होता है वो साइन यहाँ माइनस टू माइनस आना चाहिए, तो हम बड़ी रकम यानी थ्री के साथ माइनस लगा लेंगे थ्री एक्स और वन के साथ क्या प्लस वन, वन एक्स या खाली एक्स लिख लें और minus one as it is. अब इसे हम क्या लिख सकते हैं, eight x minus four over three, इसमें से क्या थ्री एक्स कॉमन आ गया, अंदर क्या थ्री एक्स स्क्वायर था तो एक एक्स निकल गया, एक एक्स रह गया, माइनस थ्री एक्स पूरा निकल गया वन, प्लस इसमें से क्या कॉमन आ रहा है वन, तो अंदर क्या बच गया एक्स माइनस वन। तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, तो फैक्टर्स क्या बन गए x three x plus one और and the other factor is x minus one.
ओके, तो अब हम इसे कैसे लिख सकते हैं, टू एक्स प्लस थ्री ऐसे ही रहेगा, प्लस अब हमारी यानी ये एक्स्ट्रा टर्म है, ये सिर्फ आंसर में हमने लिखनी। अब हमारी जो प्रॉपर फ्रैक्शन थी उसे हम रिजॉल्व करने लगे हैं। तो अभी हमने देखा proper fraction eight x minus four तो ऐसे ही रहेगा, और इसके फैक्टर्स क्या बन गए थे, three x plus one, three x plus one and the other factor is x minus one. तो यानी इस टर्म को ना अब आंसर में हम लिखेंगे। ओके, अब हम ये प्रॉपर फ्रैक्शन है इसे रिजॉल्व कर रहे हैं, तो ये क्या बन जाएगा, ए ओवर फर्स्ट टर्म यानी first factor three x plus one plus b over second factor. अब ये बिल्कुल वैसे ही सॉल्व होगा जैसे हमने पिछला क्वेश्चन सॉल्व किया था। तो पहला क्या स्टेप है, एलसीएम से पूरी इक्वेशन को या मल्टीप्लाई कर दें या इसका एलसीएम ले लें। तो एलसीएम क्या आ रहा है, थ्री एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन। इसमें मैं पूरी इक्वेशन को एलसीएम से मल्टीप्लाई कर देती हूँ ताकि डिफरेंट हो जाए मेथड, दोनों तरीक़ों से आंसर सेम आएगा। बेशक पहले एलसीएम लेके फिर करवा लें या ऐसे कर लें। एलसीएम को हमने पहले ये क्या है, लेफ्ट हैंड साइड से मल्टीप्लाई किया, फिर हम क्या करेंगे, राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई करेंगे। राइट हैंड साइड में दो टर्म्स हैं, प्लस या माइनस का साइन जो होता है वो टर्म्स को सेपरेट करते हैं। This is one term, this whole, and this is the second term. तो हम क्या करते हैं, एलसीएम हर टर्म से मल्टीप्लाई होता है, तो three x plus one into x minus one, ये एलसीएम था, ये पहली टर्म से मल्टीप्लाई होगा a over three x plus one, फिर प्लस का साइन दोबारा हम क्या लिखेंगे, जो एलसीएम है three x plus one into x minus one, और ये मल्टीप्लाई होगा b over x minus one से। ओके, अब इसमें three x plus one three x plus one से कैंसिल हो गया, x minus one x minus one से कैंसिल हो गया, और एक्स माइनस वन थ्री ये ये तो इक्वेशन आप क्या बच गई, eight x minus four equals to a into x minus one plus b into three x plus one. अब पहला क्या है, पहले फैक्टर को ज़ीरो पुट करना है, फिर दूसरे को पुट कर लेना है। Putting x minus one equals to zero in equation, इसे इक्वेशन टू कह लेना है। Okay, putting x minus one equals to zero, जब इसे ज़ीरो पुट करेंगे इक्वेशन टू में, this implies x की क्या वैल्यू आ गई वन, तो यहाँ पुट कर लेते हैं eight into one minus four equals to a, x की जगह one minus one plus b into three, x की जगह वन प्लस वन, तो ये क्या eight one time eight minus four equals to plus minus zero a, zero into a zero, b into three one time three plus one, three plus one, तो ये क्या eight minus four four, four Four equals to three plus one four b. ठीक है, फोर को हमने डिवाइड कर दिया, this implies B की four b equals to four था ना, तो बी की क्या वैल्यू आ गई four over four which is equals to one. ये हमारे पास बी की वैल्यू आ गई। अब हम क्या करेंगे, सेकंड फैक्टर को ज़ीरो पुट करेंगे। सेकंड फैक्टर क्या है, putting three x, three x plus one, three x plus one equals to zero in equation two. This implies three x equals to minus one, तो एक्स की क्या वैल्यू आ गई माइनस वन ओवर थ्री। अब इक्वेशन हमें पीछे से देखनी पड़ेगी। इक्वेशन हमारे पास क्या थी, eight x minus four, eight x, x की जगह हमने क्या पुट करना है, minus one over three plus four minus four, sorry eight x minus four equals to a into x minus one. X minus one यानी एक्स की जगह हम क्या पुट कर देंगे, minus one over three minus one plus b x minus three x minus three x plus one, three x की जगह क्या पुट कर देना, minus one over three plus one. ये हमने क्या की, सिर्फ इक्वेशन में एक्स की वैल्यू पुट की। ओके, अब यहाँ देखें plus minus minus eight one time eight over three minus four equals to a ऐसे ही आएगा। इसका अगर हम एलसीएम लें क्या आ रहा है थ्री, इसके नीचे तो थ्री पहले ही था तो माइनस वन ऐसे, इसके नीचे क्या है कुछ भी नहीं यानी वन है, one into three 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 into one minus three आ गया प्लस बी, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो गए, माइनस वन क्या बचा माइनस वन प्लस वन। ओके, अब इधर अगर हम एलसीएम लें तो थ्री एलसीएम आ रहा है, थ्री थ्री से कैंसिल माइनस एट, इसके नीचे कुछ नहीं है मीन्स वन है, one into three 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 into four minus twelve. और यहाँ क्या आ गया a minus three minus one क्या हो गया माइनस फोर ओवर थ्री, और ये plus one minus one cancel हो गया, zero zero into b zero, ठीक है, और ए में ज़ीरो ऐड करेंगे तो वो यानी ए वाली टर्म बच गई। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, इसे अगर हम सॉल्व करें माइनस माइनस ऑपरेशन प्लस का होगा और साइन बड़ी रकम वाला, माइनस का साइन और twelve plus eight twenty over three equals to ये क्या आ गया minus four over three a. तो हमने ए की वैल्यू फाइंड करनी थी, हमने क्या किया दोनों साइड को मल्टीप्लाई कर दिया माइनस थ्री ओवर फोर, बल्कि माइनस माइनस से कैंसिल हो गया, फोर ओवर थ्री से हमने थ्री ओवर फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री ओवर फोर से दोनों साइड को मल्टीप्लाई किया, थ्री थ्री से कैंसिल, फोर फोर से कैंसिल, और ये थ्री थ्री से cancel, four one time four four five time, तो आंसर क्या आ गया Five equals to A, A की वैल्यू क्या आ गई, फाइव। और बी दोनों की वैल्यूज़ फाइंड कर ली। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट वाली इक्वेशन में पुट कर ली। इसे लिखने का क्या तरीका है, क्योंकि हमने इसे, इसे Improper Fraction को प्रॉपर में कन्वर्ट किया था। बेसिकली यहाँ क्या आ रहा था, टू एक्स प्लस थ्री, हमने इस रकम को कंसीडर नहीं किया था, हमने ये किससे रिजॉल्व किया, जो प्रॉपर फ्रैक्शन आई थी सिर्फ उससे रिजॉल्व की है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था, two x, two x plus three plus, plus क्या था, eight x minus four over three x plus one into x minus one. यही था ना हमारा क्वेश्चन, बेसिकली ये था जब हमने डिवाइड किया और हमने पा-, सिर्फ प्रॉपर फ्रैक्शन को कन्वर्ट किया। तो देखो ये टर्म जो थी ये तो एज इट इज़ आएगी ना, टू एक्स प्लस थ्री, इसे हमने सॉल्व नहीं किया ना, तो इसे आंसर में ऐसे ही लिखना है। प्लस इसे हमने सॉल्व करके क्या लाया, a over three x plus one, a की वैल्यू क्या आई है, ए की वैल्यू फाइव, तो five over three x plus one plus minus, minus नहीं plus b over x minus one, b की वैल्यू क्या आई है, one over, one over x minus one. This is the answer. Think after watching this video you have gained a basic knowledge of what are partial fraction and basically what is a fraction and its types and how to resolve a fraction into partial fraction, what, what steps we have to follow, and the complete method of solving a f-, uh, fraction whose denominator consists of non-repeated linear factor. In the next video we will discuss repeated linear factors.